दिखा ये थोड़ी और बात कीजिए और इस वक्त वारणसी, कांशी, मोधी मैं है और दूसरी बार चब आया था तो बनारसी बना दिया था तो ये कुछ ऐसे कोट्स हैं, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने, क्योंकि लाजमी सी बात है, अर्विन जी काफी अच्छी अगर हम बनारस की बात करते हैं, तो उस स्टोन में बोल पाते हैं, तो प्रधानमंत बिल्कोल बिल्कुल वह बोल लेटे हैं और साथी साथ अगर हम सचिद नाब्रधान मंたい नपर मोदी की सब्लाफ की प्रमॉद्ध पर्धार्न टिर नमीनिट किया गया था यानि परारस इसे को या कहें सनातन धर्म का पयरुकार बताने के लिए चाशी से बहतर जगा कुछ नहीं हो सकती लेकिन जिस तरीके से अर्विच्छे बता रहे हैं तो इसे ताथ जो है जो आपको दिखाते रहेंगे कि किस तरीके से लोगों का जमावड़ा जो है यहाँ पर आ चुका है प्रधार मंच्री नरेत रोधी का यहाँ पर इंतिधार हो रहा है प्रधार मंच्री से ज्यादा यहाँ पर अपने सांसत का इंतिधार सभी रोग कर रहे हैं क्योंकि प्रधार मंच्री प्रधार मंच्री क वो यहां पर इस सब्सक्राइब करते हैं यहां पर आना शुरू कर दिया है कुछ कुछ लोगों से यहां पर बात करेंगे क्योंकि हम आगे जाएंगे तुम माइक पर लेकिन अगर हम रंगों की बात करते हैं क्या आपने गाता कि रंग के सहसे यहां पर आप देखके भगवा रंग में रहां चुका है काशी जो है बेहत बूप सीरत हो गई है अपने सांचत को वेलकम करने के लिए यहां पर और लगातार चलते जारें और आप दिखाने हैं कि तरीके से यहां पर शुषीता भाण में चाहुंगे हैं अजी आप में कोई नहीं आएगा तो आपको आ है पकूछ बैक्जारी कर दाने लिए चाहिए फक्र रंग करेंगे। इस बार क्या उमीद शाप को इस बार प्रधार मंत्री से बहुत कि घर्घर में है और यह गगा के तर्ट में वसा हुआ है नमो गंगे महा गंगे महा देवस चवल वे वह तेत्वा महा देवी स्री भागी रती नमस्तुते गंगा जगपाव नी सीव सिर्भूशा मनुहार नी कासी छेत्र विशेश मानकान नी बाता उद्गवाई नी तो बोधी को तो आना ही आना है आकण तो यहां पर प्राधार मंत्री नरिंद्र मोधी हैं पर उसके अंगे जानी की कोशुश करेंगे क्योंकि भीड बहुत ज्यादा है स्टेज जो है वो यहां पर सेट हो रहा है कि पूलों की बारिश हो रही लोग जिसको जहां जगा मिल रही वो खड़ा हो जा रहा है अरविन जी इस वक्त आप जहां पर मौझूद है मैं चाहूंगा कुछ और मेमरीज को शेयर करें कुछ और बाते करें इस बीच मैं चाहूंगा कि आप वो दर्शकों को डो मिराजा की बात भी बताईए कि क्यों काशी का डो मिराजा सबसे प्राची नगरी तमाम चीजें मतलब अधबूत है काशी देखें यहां पर दो घाट है हरिशन घाट और मरीकरी का गाट और दोनों का अपना महत्तो है हरिशन घाट के साथ महाराजा हरिशन जो की अयुद्या के राजा थे उनकी कता जुड़ी हुई है लेकिन मरीकरी का गाट मैं भी जुस ढूम राजा ने पिछली बार नरेंधर मोदी के प्रस्तावक बनने का काम किया था अब वो इस दुनिया में तो नहीं है लेकिन आपने देखा था कि किस तरीके से प्रधान मंतरी नरेंधर मोदी ने उनको गले लगाया था और मुझे अच्छी तरह से याद है कि यहाँ पर जो परंपरा चलती है कि अगर कोई व्यक्ति की मृत्य होती है तो इन दो जगों पर उनको जलाया जाता है लेकिन उसको आग देने का जो काम है वो यहां के डोम राजा करते हैं और उनके आग के दिये बिना कहते हैं कि जो डेड़ बॉड़ी होती है उसमें आग नहीं लगती है तो यह कासी का महात्म है और कासी की महत्ता है और यही कारण है कि लोग कहते हैं कि काशी में जो यहां केदार छित्र है सचिन केदार छित्र में कहा जाता है कि अगर आप वहां पे मरते हैं या आपकी मृत्य होती है तो आप सीधे स्वर्ग जाते हैं आपका दोबारा जन्म नहीं होता है ये वेद में उलिकित है अभी मैं काशीविष्णाद मंदिर में जिस दिन बातचीत कर रहा था तो उस दिन मैंने काशीविष्णाद कोरियोडोर को पूरा दिखाया उसमें एक मुमुक्षु भवन बनाये गया है मुमुक्षू भौन में अब तक जो है पांच लोगों की डेथ हो चुकी है यानि पांच लोग काशी विशनात जो कैंपस है जो कोरियोडोर है उसमें मरे हैं यानि आप सोचिए कि हर व्यक्ति चाहता है कि जब वो इस दुनिया से जाए तो उसको मुक्ति मिल दुबारा वो वो वापस इस दुनिया में ना आए तो मुमुक्षू भौन उसी का उधारण है काशी विशनात मंदिर के अंदर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने ऐसा ही एक मुमुक्षू भौन बनवाया है वैसे एक 80 पे भी मुमुक्षू भौन है वो लोग वहाँ प पहले किसी ने ये सपना क्यों नहीं देखा आखिर पहले किसी ने इसको क्यों नहीं बनवाया सवाल यही है कि आपकी जब नियत अच्छी होती है ना तब आप इस तरह का काम करते हैं सपना देखना महत्रपूर नहीं है उस सपने को जीना और उसको पूरा करना महत्रपूर है शायद यही कलाम कहते हैं कि सपने अगर देखिए तो खुली आखों से देखिए क्योंकि बंद आखों से सपने पूरे नहीं होते हैं सचिन बनारस के लिए प्रधान मंतरी नरिंद मोदी ने खुली आखों से सपना देखा और उस सपने को जीया उसको पूरा किया और मैं सम प्रण करते हैं तो उसको हर हाल में पूरा करते हैं कभी भी साधारन काम करने में यकीन नहीं रखते हैं किसी भी काम करने के पहले उसकी महीनों रणनीती बनाते हैं उसके कई टीमें काम करती है कई तरीके से उसका इमतहान लिया जाता है उसके लिए अलग से टीम बनाई जात प्रधान मंतरी नरिंदर मोधी जब काशी विष्णात का उधlic मोधी की खासियत है काशी के कोत्वाल संकट मोचन अनका शीरवाद और बाबा विष्णात की करपा ये तीन ऐसी चीज़ें हैं जो काशी में किसी के भी पैर अच्छी तरीके से जमा सकती है और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी भी इन तीनों ही दर के भक्त है मेरे साथ निकता सरीन भी जुड़ी हुई है असी चोराय से और महिमा कटारिया काशी विश्वनाद गेट से इस वक्त जुड़ी हुई है महिमा प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के इस रोड शो को देखते तो यहां पर भीड जो है वह बहुत एक नाम हमारे साथ यहां पर पहुत है कितनी एक्साइट्मेंट की तुमाती मात पूछे पूरा कासी जैसे लगा दुलान की तरह सजाया गया है लोग इतना है कि वह आजे तो अपने प्राणे हिसा निकलना जाए कि हम लोग के अंदर यह चीज है तो उनके लिए फोट शुटा से गाला पेस करें चंदा ने पूछा तारो से तारो ने पूछा जारो से सबसे प्यारा कौने है अब देख सकते हैं कि गाने भी जो है राजीव यहां पर गाय जा रहे हैं अगर अगर हम आपको लेट और राइट साइड़ाइब अगर अगर हम आपको लेट और राइट साइड दोनों जगा दिखाए तरह को का जमावड़ा है वह यहां पर लगना शुरू है अगर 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 वह यहां परदान मंत्री आ जा रहे हैं उनका आज हम रोड़ तो है और भाहरत में पुरा कुना चार्पाउल सीट के साथ को पुरा पर चंड मोजिश्ण वहोत की दरकारplain जा रही यह अगर आपको थैजिश्ण पुरतात साइडı क्या है आप शुरूरा ने चल रहा है और अच्छा योगदान रहेगा अब आने बाले समय में आपके पास माइमा मैं आता हूं आपके पास अर्विंद चत्रवेदी हमारे साथी इस वक्त मेरे साथ भी अच्छी के ठीक सामने से जुड़े हुए अर्विंद B.H.U. बनारस में वो जगाए है जहां से बनारस के एक तरीके से बहुत अच्छी तरीके से बनारस जुड़ा हुआ हुआ है B.H.U. के बारे में किवल बनारस ही नही देश विदेश भी जानता है लोग यहां से पढ़ने आते है और ये आसपास जहां पर आप मौजूद हैं यहां छात्रों और युवाओं की काफी ज्यादा मौजूद्गी रहती है पिछले दो टर्म से प्रधान मंतरी यहां से प्रतिजित्व कर रहे हैं और जब भी यहां आते हैं यहां एक अलजब सा महाल होता है आज जो तस्वीरें आप देख रहे हैं अगर लोगों से भी बात करें तो वो भावना क्या है लोगों के दिल में प्रधान मंतरी को लेकर रजू देखिए ऐसा है कि हम लोग एक मंच पे हैं और हमारे सामने देखिए किस तरह का उसा है अगर आप आते हैं तो जैसे मक्षी आती है ने चारों तरफ से यह जो पब्लिक है मक्षी की तरह आपके पास आ जाएगी यानि इतना उसा है मतलब इसको यह संग्या मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि यह सारे के सारे लोग उसाहित हैं इनके मन में प्रधान मंतरी नेरंद मोदी को लेके इतना उत्सा है कि ये लोग अपनी भावना को व्यक्त करना चाते हैं नेरंद मोदी के सम्मान में अपनी बात को कहना चाते हैं और ये कोई ऐसे लोग नहीं है जिनको पढ़ाया गया है या सिखाया गया है ये वो लोग है जो स्वतंत्र हैं जिनको किसी ने बुलाया नहीं यह अपने से आएं और जो इनकी भावना है वह अद्बुत है वह किसी को भी खीच सकती है बुला सकती है देखें यहां पर जो लोग है उत्सा के साथ बाते कर रहे हैं मैं सोच रहा हूं कोशिश करता हूं कि जड़ा नीचे तरह हो तो मैं हां हम जड़ा सा तोड़ा भोचपूरी भी बति आएंगे कि का माहौल चलत हो है ना राजू देखें मेरे साथ यह महिला है क्या नाम है आपका मेरा नाम काजल सिंग है काहां रहती है मैं यह बनारस डिल लब्लू के रहने वाली हूं वोचपूरी जाने लू खाथी आपने सही खाथी देवे के हाई पाई जी के लिए को नों गाना बनाव लेकांड़ा जो राम को लाएंगे छोबिस में हमको राम कसम मोदी को लाना है वो राम दिवाना है भगवा लह राना जोड़ के तोर मरोख के जोड़ देवल गैल क्या नहां में छंद्रपर्ती चंद्रपरती का चंद्र जिसे घर डिजाइनिंग काम करें बहुत बढ़ियां कि बताओ का हालो मोदी जी का इस्तिति हो जितियां बीपक्ष कहता थे कि यह दा पारी हमन देख ले देखा देवल जाई कुछ हो अच्छा मामला हो काम बनारस में बहुत काम बहुत काम बहुत घात निर्माट सड़क नि चलेगे लेकि नहीं बना पाए कि था यसी लिए नहीं योपाता था मोदी जी बहुत इमांदार है पर नाम गुलाब बिंद राम नगर से मैं आता हूं अरे गुलाब बिंद का नाओ यार सत्यम सिंग कहां कहां गरदवार नोपड़वा कहां करला यार कुछ नहीं सर नहीं करत हुआ ता मोधी जी के करेक्सरे में कैसे आओ एक मन कहीं लेता हुआ हम लोग सब दिन से ए मोधी जी का हुआ अच्छा तो अरे में बीजली जिली आओ तो हाँ आसाब देर आहा तो कि नहीं भी जी आवाल अठारा घंटा अलगटा अछलाव बहुत बढ़िए अक क्या अचित करते हैं क्या सविक्ति करते क्या माहोल है तो अच्छा है ये बिल्गल जीघत जाएंगे अध मोदी जी का वागत करने के और कोई नई घर पे सब लोग है घर बंद करती है नहीं घर पे तुम लोग खाना बना हम लोग आ रहे हैं अब देश के प्रधान मंत्री की मामला है तो भई वही लोग बना है हम लोग तो आगे आए ये सही कहा आपने महिलाएं जो है अब राजा बनेंगी अपने सुना ना महिलाएं राजा बनेंगी शेफाली शर्मा तो सेफाली जी आप मम्मी का काम हां सची की जुट्टी सच बता रहे हैं अच्छा क्या हाल मोधी जी कैसे चिते वह अपकी बार 400 पार जाएंगे वाइग गजब है बाई जैकिसन जैस्वाल क्या करें जाएंगे और किसी मत अमीन यह इतना नहीं है नहीं निकल गया हाँ हम तो भीहार से आगे हैं और यहां कैसे आगी लिए देखने लिए मोदी के रोड सो और दवा कराने के लिए लीए सोचे कि हाई चलते हैं सोमार है मौदी की गरांटी की गरांटी है है दवा भी कराएंगे और जी से थोड़ा उनका के गए करेंगे बिहार में ठीक बहाल लेकिन लोगा तो का दूआ कि लालु यादो तेजस्पी बड़ा तूस अब बेलकूल बकवास बटे बस मोदी जी अब की बार सो चार सो से भीपार बेलकूल बेलकूल क्या बात है भाई है सर हम नहीं बोल रहा है अपने से पहले बार मोदी जी को देखने का सवाग्व प्राप्त हुआ है और मैं सौयम आपको गारंटी देता हूं कि बनारत क्या मद्य ब्रदेश से लेके पूरे भारत वर्ष में जो हिंदुत वराष्ट आज देखने को मिलेगा मोदी जी के जो गर्व देखने को कहते हैं कि हिमाले हम्र व्हिंदु पर्शेक्जथ देवतस दोरा बनाया गया देश हिंदुस्तान है और ह हमारे माननी पर्धानमंत्री मोदी जी उस देवता पारवती पते हार देखे यह आम लोग हैं जो पिये चुकि शात्र नहीं प्लक्राइब भागना है वागने नहीं पांडे काहा रहा है भी हार से बीहार में तो बहुत प्रदिया सिथ है तो वहां के देखी अग देखें दो प्रग्राम रुग दो नहीं है बहुत बढ़ी है पानी निवह रहा था आज के देख रहेंगी बनास बदल चुका है और बिहार में भी होगा बगी तुमारा नितिस के लेकर हम लोग दिस्टर्ब हैं और मोदी जी तरह निवह पहुंचाएं जब बीजीपी में आते हैं तो शुदर जाता है बीजीश जैसे की मेरा नमार कंडे सरमाहे समाज का प्रदिस का अधेक्स होर और परता महा थोर दो रही हुआ-धा महावल तो मोदी- बोधी है पूरे क्यों कि जी जी जब से मोदी जी आये हैं हमारा देश उरक्षित है क्योंकि 2014 से पहले पथरबाजी होती थी अतंग बाद तो पहले 20 कर्मा समाज का पूरा 80% लोग जो है कि कमल खिला रहे हैं अब 20% 20% 10% इसी तरसा किसी भी कौम का ओट नहीं दस परसेंट को के भी मिला वहां हां उसक काजी पूर से आगी ला यार तो वहां चुनाओ के लड़ी पारस नातर आये हैं बीजे पीछे एकदम बिल्कुल अरे हमोट के दिन गाव पर रहेंगे ना पर रहेंगे ना पर रहेंगे रभा उनके संगे पद्यात्रा करा थोड़ा नारा वरा लगावा किये हैं जंदा भ अब जाल अंसारी कोई भी लड़े सब हावा हावाई हैं अब जोटे लाल क्या करते हैं मैं किसानी का काम करता हूं अच्छा लोग बताओतना कि मुक्तार के मरगेले से बड़ा हुआ लोगन में जो है एक जैसे का ना की भाई अब जाल के प्रती थोड़ा महौल थोड़ा बना लो अईसेन हो का अईसेन कोनों बात नहीं हो बिलकुल नहीं है एक दम नहीं है अगर हम दकैती चुरी करी साफ पुलीस हमकों पकड़के ले जाये अंदर तो हमके अगर को घटना घड़ीगर आपके कौन साहनी भूती होई कि कि नगया कम से कम जाने दो जान बचल और देखें मतलब की मोजी जो है ने वास्ताव में सांस्कृति क्यागाई कि प्रती मतलब उन्हें एकदम अक्षुण ये देश्पू बना रखा है हाई जो देखाते हैं ने के लिए में डर लगा है लेकिन आज अरे बिल्कुल पहले का चुगदा के पहले कौन पहंता था लेकिन आज कम से कम इसी वाने राष्टी सांस्किति की एकाई को अक्षुण बनाने के लिए मोजी जीने हर चीज इस देश में रख दिया है अज देश का पहचान हो गया है भगवा पहिना था भगवा पहिन के सूता था नहीं रहेगा तभी तो शलेगा भगवा होना भी राष्टी बढस पहचान है oh yeah बहुत आपके साथ लोगों में इना वाइन मैं करत करो हा दो देखने की गाड़ी जा रही है क medida कोई बच्चा मूदी जी को देखने के लिए जीद कर रहा था क्या भाई तुम चल रहा है यहां का लेक्त है इतने काम करने के बाद भी अगर जंता उनको नई जिताएगी तो फिर ना इंसाफी होगी को बढ़ती करते हैं कि दोनों लोग तो फिर उनकी छुटे अलग टाइम पर हुई है मेरी अलग टाइम पर दोरों लोग के चुटी अलग अलग हुई तो पहले आ गए बाद में आ गए जी तिक यह कितना कमाल का माहौल है कि पती पतनी दोनों देखने आए आए आप लोग क्यों भाग रही है आए का ना हो यार मुले सिंग पटेल मिर् मिर्जापूर पूरे भारत की बिजेपी में रमेश बिन देदापारी आगल हुआ बड़ा ताओ रमेश बिन वह इंडिया गड़बंदन से हैं अनपरिया जी के सामने उनका कद एक दम बहुना है कर तो रहा हूं कि बनारस के बाद मिर्जापूर विकास के मामले में हिंद अब देखें यहां पर आवा बहुत है नहीं आप थोड़ी देर रिलेक्स वहीं महिमा का रोग कर लेता हूं महिमा भी मेरे साथ इसक जड़ी हुई है महिमा आपके आसपास भी लोग होंगे रोच्छो के लेकर उत्साह अलग होगा बनारस क्या बोल रहा है क्या बंबं बोल रहा है महाँ पर देखें अगर हम आपको दिखाए कि किस तरीके सी एकसाइचमेंट और किस तरीके का बोलिए महिमा बोलिए आपकी अबास सुना रही पर देखें कि आगे-व्यूर्ट करंए कि लेंकि यहां के का पर रहे हैं क्योंकिण को आगे जाने की कोशिश करते हैं mistr कुछ बोला जा रहा है लेकिन हम एक्साइटमेंट और लोगों का मूर चानने के जरूर कोशिश करेंगे कि आकिर क्या एक्साइटमेंट है क्या कुछ लोग इस बार सोच है क्योंकि काशी की चाहता है तो प्रधार अधिये दुरोदी अपने आप में एक जब हम बनारस की बा प्रधान मंद्री चुना जाते हैं वो चल रहा है और लोग जो है वो इसे गौर से सुने की पोशिश करेंगे प्रधान मंद्री के आएंगे लेकिन अपने सांसद को लेकर ज्यादा एक्साइटेड है क्योंकि ये कहना गलत नहीं होगा कि काशी के लोगों का ये मानना है कि अगर यहां से सांसद नहीं बलकि प्रधान मंद्री चुना जाता है तो प्रधान मंद्री नरेंडर मोधी जब पहली बार यहां पर आए थे तो हिंदू नेता के तौर पर उगरे थे राम मंद्र का जो मुद्दा है वो सुप्रीम कोट पहुँच चुका था लेकिन उसके बाद काशी में जिस तरीके का लगाव प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी को हुआ और देखने को मिला क्यों कि वह यहां पर बहुत ज्यादा लगा हुआ है लेकिन क्योंकि यहां पर शेच पर एक प्रोग्राम ऑल्रेडी चलता है तो लोगों से बात करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है वहां पर क्योंकि लोग एक जगहा पर बात सुनते नजर आ रहे हैं लेकिन सोबा से ही हम जब कलर की बात करते हैं मैं आप से पूछना चाहूंगे आज प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी आ रहे हैं कैसा लग रहा है क्या एक्साइटमेंट है बहुत अच् अच्छा उमीद है बनेगे तो बहुत अच्छा काम करेंगे आपको लगता है इस बार 400 पार होगा 400 पार होंगे सर मैं आप से पूछूंगी प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी आ रहे है क्या लग रहे है कितनी एक्साइटमेंट है बहुत अच्छा है काशी को लेकर क्या कहेंगे कितना डेवलपमेंट हुआ है बहुत अप हुआ है अब आगे क्या उमीद है बहुत उमीद है क्या उमीद ह क्या लगता है कि किन मुद्दों पर ज्यादा से ज्यादा इस बार वोट पड़ेगा राश्र का मुद्दा होगा या विक्सित भारत का मुद्दा होगा महिला होगी क्या होगा विक्सित भारत का मुद्दा होगा महिला पर भी उरच्छा का मुद्दा होगा और रोजगार प तोर पर हमारी महिला रिपोर्टर आप माम मौझूद हैं आप ने जितना बनारस को देखा इतनी भीड में जो आप पिछले 6-7 घंटे से मौझूद हैं बनारस क्या कि आपको कितना बदला हुआ लग रहा है वो क्या चीज़ें आसपस तस्वीरें दिखाते रहें और फिर बत है कि कितना पहले कितना कंजस्टेट हुआ करता था मैं खुद काशी मंदर याने बाबा के धर्शन करके आई हूं लेकिन जिस तरीके से यहां पर इस ओफ लाइफ हो गया है जो कि बहुत मुश्किल लगता था तंग गलिया होती थी धर्शन लेना बहुत मुश्किल हो जात से और साथी साथ पेरों के रास्त आप यानि के काशिव विष्वनात के दर्शन कर सकते हैं हम आपको साथी बिश्वल में की कोश्च करेंगे कि किस तरीके से यह गेट नमबर चार है जहां परstars कि मैं धितने खुबचुरती के साथ यहां का लगतार हम बाता करते हैं कंड में यहां पर हमोदी घर घर में यह लगातार कहा है यहां पर लोग जो है वह लगातार मौजूद है इस से भी हैट क्छा नियूद है उमीद तो हमको बहुत ज़्यादा कुछ नहीं लग रहा है क्यों? क्यों हम बेरोजगार है बेरोजगार है तो आपके लिए रोजगार का मुद्दर रहेगा आप से पूछना चाहूंगी क्या लग रहे हैं आपको आज प्रधार मंत्री आ रहे है कितना कुछ क्या उमीद नहीं है? उमीद तो यही है कि जब 2047 में हम अपनी अजादी का सववा वर्सगाट मनाएंगे तो एक हम विक्सित देश के रूप में भारत को देखना चाहते हैं और यह तभी हो सकता है जब पूर्ण पहुमत के सरकार बनेगी तभी यह विक्सित हो सकता है और 2047 तक जो बारत वीश्व सकती के रूप में उबरेगा उसके लिए नरेन मोदी जैसा नेत्वी तो बहुत जरूरी है अगर विएपार की बात करते हैं तो विएपार में कितना कुछ बदलाब देखने को मिलाए अगर हम परेडेन की बात करते हैं तो क्या कुछ देखने को मिला है। जी के नित्वी तुम्हें बना है क्योंकि इससे पहले भी यहां सांसद हुए थे और इतना यह पहले सांसद के बाद की तो विपक्षकाई की पाइदा मोधी की गरेंटी के सामने तो कहीं नहीं दिख रहा है क्योंकि जो एंडी गडबंधन बना है वो एक ऐसा सूर्य का पीच रहे हैं और अंत में यह रत पल्टेगा और चार तारीक को पूरा देश देखेगा कि इंडी गडबंधन का रत कैसे पल्टा है कि आप कुछ बोलना चाह रहे हैं जो हमारे जो करने से नाम मंदीर की है तो राम मंदीर अब बन चुका है बहुत देखें लाजनिती ले देखेंगे ना चोल की आएंगे न की इनका साथतोर से कहना था कि राम मंदिर पहले भी का इबाते हुई हैं लेकिन जो है वो प्रदान मंत्री मोदी और यौजी आदेतेनाथ के आने से बना यहीघामी उन्होंने भरी है क्योंकि यह specially तो जहां पर आपको यह नारे गूंच ते नजर आएंगे वहीं पर राम मंदर का नारा भी आपको लगतार नजर आएगा मोदी किस तरीके से तरीके से इसवार तृषूल-धारी जो है वह आएगे अलग-अलग जो कोट्स है वह यहाँ पर लगाए गए है बानल्स जो है वह यहाँ पर लगाए गए है क्योंकि काशी की जंता का कहना है कि यहाँ से प्रधान मंत्री चुना जाता है और अगर हम मन की बात करते हैं तो चाहे परेजन हो चाहे हम बात करें रोजगार की तो यहाँ पर क्योंकि परेजन अच्छा हुआ है काशी विशुना कॉरिडोर अच् जब घर लोटते हैं तो एक नई पिक्चर सामने मिलती है तो प्रधान मंत्री का जिस तरीके से लगाव है काशी से वह साफ दिखता है डेवलप्नेट के तौर पर हाला कि ड्रीम प्रोजेक्ट बोला जाता है नवोगाज को प्रधान मंत्री नरेंद मोदिका क्योंकि वह काश दो रास्तों से काशी विश्वनाथ आया जा सकता है तो नवोगाज एक जामपल है आप देख सकते हैं विज्वल में दिखाने के कोशिश करेंगे कि किस तरीके से जो लोग है उनमें जो एक्साइटमेंट है वो लगातार जो है दिखती नज़ारी है लेकिन आप प्रधान मुद्धा था राम मंदिर जिसकी गूंच जो है वो अभी भी यहाँ पर काशी की गलियों में सुनाई देती है तो राम मंदर का मुद्धा उस ताइन पर सुप्रीम कोट पहुच चुका था ऐसे में प्रधान मंद्री मोदी ने खुद को सनातन का पैरोकार बताने के लिए काशी को चुना था लेकिन उसके बाद जो उनका लगाव है वो लोगों को देखने को मिला किस तरीके से जवलापमेंट जो है वो यहाँ पर हुई अब पिछले दस सालों में अपने आपको सनातन धर्म के रक्षक और प्रमोचर के रूप ने थापिस कर रहे प्रधान मंद अगर के दार्म की हम बात करते हैं में अभी चल रहा है बताया कि किस तरीके से प्रधान मंतरी मोदी काशी आने के बाद पहली बार कहा था कि मुझे मा गंगा ने बुलाया है इस कथन से खुद को धर्म से जोड़ते हैं तो प्रधान मंद्री नरेन रबोदी ने लगातार राजीव जिस तरीके से बताया कि किस तरीके से मा गंगा ने उन्हें गोद ले रखा है आप सही कह रही हैं और इस बात का यकीन भी है कि आज और कल कम से कम से कम नमः पारवती पते हर हर महादेव यही होने वाला है बनारस में वारनसी में वरुना और असी नदी के तट पर बसी हुई इस नगरी में अरविन चत्रोहिदी का रुख इस वक्त करूंगा मेरे सायोगी मेरे साथ जुड़े हुए है बी एच्यू के ठीक सामने महामना चौक सिप अरविन बनारस कितना बदला प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को लेकर क्या कुछ वहाँ पर बदला हुए इस पर तो लोग बोल रहे हैं लेकिन जो विपक्षी हैं जो लोग बनारस के हक्मा मर जाएगी का गरस यहीं सोचता है किके मेरे साथ पिहला या यह क्या है जनता से बड़ा तो कोई जनारधन ने होता है एक बार जञा उन्से बात करते आ हैं लगे, आप लोग कहां से आ रहे हैं है काहां से आ रहे हैं आप लोग आइए ढर आ है कि प्युılar एकस पति बाहर काम करते हैं हम घर में अपना का अच्छा है बिल्कुल जीतेंगे बिल्कुल बहुत अच्छा जी जी जाएंगे जी जी जाएंगे जी जाएंगे किस महले में रते हैं दुर्गा कुंड में क्या क्या काम हुए दुर्गा कुंड में सारे काम हुए हैं जो विकास के जितने भी आयाम हैं मोदी जी को द्वारा दिये गए वो सारे पूरे हुएं सेंटर गॉर्मेंट के और आप यह जान लिजिए कि तुष्ट्री करना की माघना के बता हैं मार्णाम सुक्षी देवी तुष्ट्री मोदी को देखने के लिए तो को देखने के लिए आप आगई आगई आ लिकशिरवात दिया आपने दिया देखे राजी यही तो ताकत है आगे लेकि चलते हैं मैं देखे बहुत सारे लोग है कहां से आधू भाबा अच्छी से आधा माहूल बहुत बढ़िया बढ़िया जी जहिए आधि लाख पार साथ लाख पार पार करते हैं हाँ पार पार चला के सांथ लाख पार अरविल यहां तो वोटिंग मार्जिन बताया जाने लगा आधा है यहां पर महाल बीजेपी का मोधी मैं है एकदम मोधी मैं है आपको लगता नहीं कि आपको लोग कहते हैं कि यादो तो खाली यादो के वोड देना अखिलेश यादो के दिया है यहां Script लोग बस यादो आपको बारेंगे जो बनिया काम करेगा विकास वोड गया लुक हो आपको लगता है कि मोधी अच्छा काम कर रहे हैं यादो philosophies होट यड़्थ हम थो अभी medical line में medical line में यहां क्य काम करेंगे काम करते हैं अभी बहुत बढ़े हैं क्या नम है है आवा ककां में काला ना बाउल हुआ यार कहा महा बाम से हमाओ रथ describes so bright कौने ए व्लाक धुनार कुनाया कौन जाओ चुनार महाईना प्रत्यासी लड़ा उनके बारे में पता भी नहीं है जब कि रमेश बिंड जो है भजो ही से सांसत थे बड़ी बार्टी में हुआ करते थे लेकिन इस बार टिकट जब उनका कट गया तो टिकट जब कट गया तो इस बार जो है जो है उनको जो है समाजवादी पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है और वो समाजवादी पार्टी के गोद में चले गया है मेरे साथ दीपक हमारे कैमरा मैन है लाइव उनके पास है वो स्टार्ट हो गया है अब हम लोग गिरा सब बात करेंगे बड़ा आरण देंगे क्या बा काम का चौड़ के आप जाएंगे तो करेंगे दोन लोग में नहीं वापने डूटी में जाएंगे अच्छा महाल है जित जाएंगे अच्छी लग रहा है सब कम्जोर आप अब पक्छी वाले जाने कम जोर है नहीं को मोधी इस हाँ आपने सुना इनको मोदी जी से मतलब है चलिए आगे चलते हैं यह सजावट पर भी कुछ बताइए क्या सजावट यहां पर की रही है कि राजी जड़ा देखे हमारे साथ एक मोट साइकल से देखे दो लोग आया है जड़ा उनसे बती आले तब फिर अले चलते मनोज ग निकल गया जैसे निकला उसी समय थोड़ा सा उनимо करें और फिर नेंक् بशार और न में बहुत फर लिए हैं तोह 6 वड़ी चीज तो यह पहले नहीं कल बाद अव्लों कोशिश करते घर में रहें दा रर्चा बढ़ यह सुरक्षा काफी बहता हैं नहीं की यह कैसे कर नहीं कह सकते हैं आचा बताएंगी नहीं राजू देखे यह सिक्रेट है यह बताया नहीं नों कि यह कुछ काम में आथ बताते हैं कि नहीं बताते हैं लेकिन मुस्कुराद यह चलिए मैं और किसी से बताते हैं रुक्या और बड़ी अच्छी बात चीत हो रही है राजी इस समय और पब्लिक जो है खुब धूम से बा है अच्छा कोई बात नहीं बहुत सारे लोग थोड़ा कैमरा शाही होते हैं बताइए क्या नाम है भाई रुक जाओ यार कोई पार करने क्यों बनारस में देखा आदमी उल्टा है जादबाए मेरा नम राज है राज है राज कौन सा राज चुपा रहे हैं इतना कोई है बिल्कुल मावल तो देखने लाइक है जैसा दिख रहा है जी क्या करते हो भी हाँ पड़ते हैं मैं वैसे लोकली गोरकपूर से हूँ गोरकपूर बदला है कि बनारस दोनों बदला है बदला हो तो दोनों हुआ है कि मैं टाटा होस्पिरल में स्टाफ नर्स हूं तो आज लगरा पूरा छुट्टी का अनंद भी जी को देखने आए और साथ में एक आदमी को भी लिया है कि क्यों चलाएगा गाड़ी को आज बना दिया इन्होंने कि चलो पहले मोधी जी को दिखाऊ यह सही है देखे सामने आपको दिखाई पढ़ रहे हैं इसमें जो गुलाब की माला है उसको प्रतानमंतरी नरेंदर मोधी ने महामना के गले में डाला महामना जिन्होंने बनारस हिंदू विश्विद्याला बनाया और हजारों लाखों चात्र ऐसे चात्र जो गरीब थे जिनको कभी यह उ पिछड़ा हो और यही महामना का सपना था हम लोग लेके चलते हैं आपको ठेर सारे ऐसे लोग हैं जो किसान है मज़ूर है उनसे बातचीत करेंगे जहां नेतागिरी थोड़ी कम हो मौलिक बातचीत थोड़ा अनंदा आपको भी जड़ा मजा है लोग जो है एक बार कोशि सब्सक्राइब करते हैं कहां घर घर गाजीपूर बनास रहता हूं गाजीपूर घर और रहला बनाता हुआ है तो जीत रही है लेकिन हमारी कोई बात हम तो सुन नहीं हुआ होगी क्यों कौन सी बात पेपर जो लिक का मामला है यह रुकना चाहिए तो लोग पकड़े तो ग सबसे बड़ा सवाल है कि कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो किसी चीज को अंधेरे में रख रहा है ठीक है ना कोई आदमी बेमानी नहीं कर रहा है ठीक है हां लेकिन काम यही होना जो आप बता रहें नहीं हम उसको सुना भी रहा है अब बताईए कि गलत अगर हो रहा है ना तो उपर जो बैठे लोग हैं वह भी सुने जर्याना कि सवाल है कि पेपर लीक में अगर कोई अपने घर के परिवार के लोगों को उसमें भरती करा देत तो और ज्यादा तकलीफ होती जो पढ़ने वाला भी नहीं है अगर ओ अगर पुमी टाप कह जा था तो कितना दुक के बात हो घपर होना चाहिए हम भी आपके साथ हैं हम भी हम फिकलोगा हम बी आपके साथ हैं होगा यूपी ट्रिपल सी है यूपी ट्रिपल सी तीन साल में लेकपाल का फाइनल नहीं करा पाई काती की इकुल ओकर डिसकसन हो था होई पेपर तोरो बताव भी आ अरे आये हैं आपके साथ आए आए आशिरवाद देने मोदी जी का अशिरवाद लेने के लिए गंजा राम साहनी नामें भात्राम साहनी का बहुत बढ़ यहां 400 पार होई एकदम हो जाए कोई दोरा नहीं बाद मोदी जी के तपस्वी योगस्वी मनस्वी आदमी होँवन एकदम पुरे देश के राष्ट के एकदम पुरा सनातन संस्कृति के आगे बढ़ावत तुवन चार सो पार होई और इस बार जो है पुड़ा भारत जो है विक्सित भारत की तरफ पूरा अधम भूर मोगार माहार नहीं देखा वाल गंगाराम सानी ना दिया कितने तस्वीर कीच रही है क्या नामें आपका अनिलपाल अनिलपाल अरे यार अनिलपाल कहां से आल हुआ ब लड़ा तो आपन जगहां पर लड़ा तो आप देख रहे हैं कि क्या कमाल की बात है देखे दो महिलाएं बड़ी खुश हो रही है कि हम लोग उनकी तरफ बढ़ रहे हैं हाजी कहां से आई आप लोग के लिए हम लोग एक सुंदरकान संस्था से हैं तो वहां पर आज हम लोग सुंदरकांट किये हैं मोदी जी का नारा लगाए है राम जी का 108 नाम लिए हैं तो उन्दरकांट का कुछ सुना थे कि भाई आई इधा इद्य ख्यांट ली तक हो शूरत रत तर्वेश हैं ठक गई आप अब बास एक दम क्भादा आप भी बहुत मेहनत करें थे आई जरा आई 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 देखे क्या ना मैं आपका इधर आई इधर आई इधर आई तरह क्या करती है आप तो आप कि आपने निप्टा लिया आपको सोचाता कि चलेंगे मोदी जी को इसालों से चौदा के बार सही एठा चौदा की जब भी मोदी जी आते हैं आप यहां आ जाती है नहीं आ नहीं पार रही थी पहली बार अच्छा तो पिर क्या लगा आपको क्या माहल लग रहा है बहुत हम साव इस एक खुज हा कि मतलब कंट्रोल ही नहीं हो रहा है कि आप के पती को आता है लेकिन मोदी जी जी जाओ चारसो पार जी कहा नहीं पान डिजी जी पर अटिवा सप्रा आपका पली अपदिया जील आफ का महल बलिया में थीटा लेकिन जीट आई वह शाय वैसानाई प्रदान मंतरी निरेंदर मोदी के लाइब तस्वीरे इस वक्त लगातार आ रही है आपके पास लोटकर या आपका ही रुक करेंगा अर्विन तब तक अब यह तस्वीरे भी दिखा देते हैं यह प्रदान मंतरी का रोब चोब धीरे दीरे आगे बढ़ता जा रहा है इसके मनजिल काशी विश्वनात मंदर के अपास जाकर रुकेगी उसके बाद प्रदान मंतरी बाबा के दर्शन करेंगे पूजा आर्चन करेंगे यहाँ पर और काशी की गली गली जहाँ पर लोग हर कही से प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी के को देखने के लिए पहुँच र लोग भी वापस प्रधानमंत्री का प्रधानमंत्रि का अबड़ादन सुवीकार कर रहें। से असी और सी के बाद सीधे वो गुदॉलिया तक आता है जिसके आगे बाबा काशी विश्रनात का दर है और ये पूरी एक सीधी सीधा रास्ता जिसके नजदीक से ही गंगा भी दूसरी तरफ से बहती हुई निकलती रहती हैं तो प्रधानमंत्री उस पूरे रास्ते पर भरेंगे और कल अलग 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 राज्यों के मुख्यमंत्री करी बारा मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री के साथ होंगे मुझूद रहेंगे नामंकन परचा भरने के दोरान और प्रधानमंत्री उससे पहले अभी अपना रोड़ शो कर रहे हैं लग नहीं रहा जिस से अब आविश्वनात के दर्शन करेंगे अर्वेंद लोगों से बात करें अब कि देखे हमारे पास एक मेड़ा मारे उनसे बात करते हैं जरा अरे बाई कहां जा रहे हैं आप अब दर लग रहा है कैमरे से आजाई आजाई है क्या आप क्या करते हैं हम बीशिकर रहे हैं कहां के रहने वाली गोरपुर अरे वाँ तो यह बताए मजे कि जरा गोरपुर बदल लहा कि बनारस पत्रव कुछ नहीं वस हमको दोनों बहुत यह अच्छा लगता है एक अगो प पढ़ा दला कि गोरपुर के रहे वाले तो हम में तरहले कि जब पहले से बड़ावाला वहां कई अभी तो वह तो वहां नहीं गया है लेकिन ऐसे नौका भिहार काफी अच्छा हो गया है जो हम लोगता फेड़िट स्पॉर्ट है घुमने के लिए तो वह का फिए प्रते क पक्का देखें घिराज सिंग कभी आईए भाई आगे क्यों भाग नहीं तो नहीं आप तो बनारस रहती है तो नहीं आप तो बनारस यूपी का कैसे पता सर मेरे रिलेटिव हैं जो कि यूपी के अलग-अलग एरिया में रहते हैं और उनसे बात करने से और उनके एरिया के बारे में जानने से हेंडेट परसेंट चार सो पार अपरो सुभेरे संजा फोन करती रहती कि क्या चल रहा है एकड़ में ग्रूप बना हुआ हम लोगों का और आपस में डिस्कसन होता है तो एक व्यू निकल करके आता है तो यहीं है कि इस बार चार सो पार होके रहेगा यहीं पूछा लू कि र हो नहीं गाना नहीं बनाएं नहीं क्या नहीं है आपका चौरसिया है पाराण सी के धरते आपका सवगत करता हूं क्या बात है सर मैं आप से बात कहना चाहता हूं हमारे देश में सब्सकीत में नहीं जाना चाहते हैं कि आगर कि अगर मैं उनके पाथ गया तो साथ मैं फिर पाट परशेंट पर रहे जाओंगा वह इस समय मंदिर मंदिर कृष्णी राधे सब यप रहे हैं और दूसरा चीज जो आरूप लगाते हैं रोजगार के बारे में मैं पूछता हूं रोजगार होता क्या है रोजगार यह होता ह अगर इसके हाथ में दम है तोकभी भूकापिट नहीं सो सकता वह कहीं न कहीं से अपने परिवार रोजगार पाल लेगा अथे ना काम है आप हमारे देश में 24 के बाद इतनी सारी कमपनियां जो मुबाइल की कमपनियां होई चाहे बहुत सारी कमपनियां यूपी में आई हैं क्या वो किसी को रोजगार नहीं दियोंगे की गई है देखिए क्या नाम है आप कहां जा रही है नहीं आ रही है चले कोई बात नहीं आए जड़ा आगे लेकि चलते राजी आपको जड़ाव लोगों से बात करते हैं बहुत बढ़ीयां मूड है जंता का यहां पर राजीव और क्या उत्सा है मतलब मैंने तो ऐसा उत्स मोद्री के रोड से आ रहे हैं मेरा नाम अविनाज सिंह कहां रहते हैं मैं जहत्र का सी इंदुपिस विद्धियाले का हूँ लुए वाला हूं गाजीपूर में अपकी बार नौकरी बेरोजगारी पेपर लिक बता होतहूं कि तू कौन-कौन इंतहन देला मैं मैं तो आगे चलते हैं दीपक आजाईए दन्यवाद मैं एक मिन रोक रहा हूं आपको अर्वेंद एक मिन रोक रहा हूं थोड़े देर इंदार कीजिए अर्वेंद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी का काफिला आगे बढ़ रहा है और धीरे धीरे सड़क के किनारे जो बिल्डिंगें हैं जो इमारते हैं उस पे लोगों का जोश दिख रहा है मौजूद सड़क के किनारे मौजूद लोग पारंपरिक वेश भूशा में प्रधान मंतरी का स्वागत कर रहा हैं प्रधान मंतरी भी यो मुक्य मंतरी हो गया प्रधान मंत्री अपने वोटरों के बीच में हैं और ये तस्वीरे बता रही हैं कि प्रधान मंत्री का रोड शो क्यों सब की निगाह का केंदर बना हुआ है क्यों सब की नजरों में हैं ये तस्वीरे बहुत कुछ बता रही हैं लाइट तस्वीरे इस वक्त आप इंडिया नियूस पर देख रहे हैं और यह तस्वीर प्रधानमंत्री के रोडशो की जो की गुदोलिया की तरफ आगे बढ़ता जा रहा है बाबा विश्रुनात के दर्शन करिंगर प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री योगी आदितिनात आपको तस्वीरों में देख रहे हैं क्या करें प्रधानमंत्री भी यहां पर हैं और उम्मीद्वार के तौर भी यहां पर हैं और रोडशो प्रधानमंत्री जनता के सामने कर रहे हैं बीजेपी का निशान दिखा रहा हैं लोगों की भीड इस वक्त देखिए बच्चे युवा सब सजे तजे पारंपरिक कि बोलने वाला है बंबं बोल रहा है काशी है तो कहा जाता है तस्वीरें यहीं बता रही है अर्विंद आप बात कीजे लोगों से राजिव मैं आपको लेके चल रहा हूँ और लोगों से बात कर रहा हूँ देखिए अपने एक भाई आ रहा है क्या सर बात करेंगे कुछ लग रहा टेलिफोन पर बात चल रहा है कोई बात नहीं हम लोग आगे चलते हैं देखिए पब्लिक बहुत है क्या भाई कहां से आ आप लोग आई जरा यह देखे सारे लोग मोधी नरेंद मोधी इधर आवा कि नर्वा आवा यार रहर का ना अवत वार भाई अर्विन ना अवत वार बात कहा घर तो आप फतेपूर पलता है फतेपूर से आगी लिए जी अब बात वही का माओ लाई यां बढ़िया चल रहा पार कंफर्म है पहले से आप चुकि बपच्छी के पास कुछ है नहीं दिमाग लगाएंगे तो उनको देदिये करें सब्सक्राइब Теперь का इंफेफेथ दिखेश गंधगी चार सब्सक्राइब लगतने सब्सक्राइब आप हो इस लोगitel सब्सक्राइब शा Kurt पुझक यही बतानी पाएंगे तहासलो की मिलेगा तो गलतकी कहिए हम इतना जानते अगर आप योग में तो आप उस जगा अपने आप पहुंच जाएगे जो आदम उसे प्रेंदर दम रही होके जो है नौकरी मिली राजु देखें हमें जवाब मिल गया कि अगर आप वाकई उसके काबिल होंगे तो नौकरी आपको मिलेगी और यहीं सभाब है देखें दो साथी लोग जा रहे हैं ज़रा फोन से बात करते हैं कोशिश करते हैं सर मैं यहां पर प्राइवेट संस्था में काम करता हूं विद्याले में हूं क्या महौल है आज यहां का महौल इतना अच्छा है कि आप उसके बारे में अंदाजा नहीं लगा सकते अजयर आये को दो लाक बीस हजार से जादा वोट नहीं मिलेंगे एक दम मुर्री मनौ और जोशी के समय का वोट रिकार्ड उठाकर देख लीजिए वोट प्लस थोड़े बहुत मान लिजे सपा का वोट क्योंकि सपा का कोई कंडिडेट तो है नहीं मिला जुला उनका तो गड़ बंदन है तो गड़ बंदन का टोटल कितना वोट मिलेगा जितना पिछली बार चौरसिया जी को 45 जार मिला था उतना वह एक दम बिलकुल बिलकुल वह बुद्धिमत्ता होती समझदारी नजर भी आती पहले भी वह भाजपा में थे और भाज जी के अंतराल पे आप ये गिनिये कि कितने अंतर से वो हारने वाले हैं बस ये अंदाजा लगा लिजे कि वह अना कॉन्फिडेंस पूरी पूरी तरीके से बाहिए ये दर्शक ये ये जो बनारसी शक्स आपको मिले हैं या आंकडों पर बात कर रहा है और मुझे लगता है थोड़ी देर में ऐसा ही बोलने वाले और भी लोग आपके साथ होंगे आप कहीं मत जाएगा अरविंद बने रहीएगा एक छोटे से ब्रेक के लिए जा रहे हैं